Hey everyone, welcome to StudyGhar. कैसे हैं आप सब? I hope you all are good. तो आज हमारा लेक्चर नंबर फोर है sociology के ऊपर। इससे पहले हमने तीन लेक्चर कंप्लीट कर लिए हैं। अब उन तीन लेक्चर में हमने क्या-क्या पढ़ा है वो आप लोगों को पता ही होगा। अगर आपने वो वीडियोस देखी होंगी तो इंट्रोडक्शन कंप्लीट कर चुके हैं, डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं sociology की, जो कि डिफरेंट डिफरेंट सोशोलॉजिस्ट के द्वारा दी गई हैं। उनको प्रॉपर कैटेगराइज करके हमने पढ़ा है डेफिनेशंस को। साथ में हमने नेचर एंड कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ा सेकेंड लेक्चर में, और थर्ड लेक्चर जो लास्ट लेक्चर था हमारा उसमें हमने क्या देखा था, उसमें हमने स्कोप के बारे में पढ़ा था sociology के। अगर आपने ये वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आपको ये प्लेलिस्ट में मिल जाएँगे, वहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। तो आज का लेक्चर अब हम शुरू करते हैं। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी कर देना इसको, ठीक है। तो देखो क्या पढ़ने वाले हैं हम, हम पढ़ने वाले हैं आज के लेक्चर में सब्जेक्ट मैटर ऑफ sociology, ठीक है, sociology का सब्जेक्ट मैटर। अब आपको यहाँ पे मैं वही सेम चीज़ यहाँ पे बताने वाली हूँ, जैसे कि अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो आपको इसको लिखना कैसे है। तो मैं आपको यहाँ पे वही सेम चीज़ बताऊंगी जो लास्ट लेक्चर में बताया था कि हम इसकी क्या बनाएंगे, सिनॉप्सिस बनाएंगे। अब जो सिनॉप्सिस हम यहाँ पे बना रहे हैं उसमें क्या-क्या ऐड करेंगे इस वाले क्वेश्चन के अंडर। तो इसमें हम सिनॉप्सिस की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देंगे। इंट्रोडक्शन के बाद दो डेफिनेशन बता दो, इनफ है, ठीक है। डेफिनेशन के बाद आपको यहाँ पे नेचर एंड स्कोप बताने की ज़रूरत नहीं है, सीधा डायरेक्ट जो पूछा है सब्जेक्ट मैटर, सब्जेक्ट मैटर की आपको हेडिंग डालनी है और बस वो लिख देना है, और लास्ट में यहाँ पे आप कंक्लूजन दे दोगे, ठीक है। तो ये आपका पूरा आंसर जो है फ्रेम हो जाएगा। एक प्रॉपर आंसर राइटिंग यही होती है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखो क्या है यहाँ पे, sociology की शुरुआत से ही जो सोशोलॉजिस्ट हैं उन्होंने ये शो किया है कि उनका जो कंसर्न है वो क्या रहा है, मैन एंड सोसाइटी के जो डायनेमिक्स हैं उनके ऊपर रहा, ठीक है। कि जो मतलब एक इंसान है, यहाँ पे आप इससे समझो ये इंसान है, ठीक है, ए पर्सन है ये। अब ये जो ए पर्सन है और ये जो पूरी सोसाइटी है, इन दोनों के बीच जो भी रिलेशनशिप्स हैं, जो भी सोशल रिलेशनशिप इनके बीच डेवलप हुई हैं, उन सब के ऊपर ही किसका कंसर्न रहा, उन सोशोलॉजिस्ट का जो हम पढ़ चुके हैं डिफरेंट डिफरेंट सोशोलॉजिस्ट को थ्रू डेफिनेशंस। ऑलराइट, तो ये हो गया हमारा सब्जेक्ट मैटर का एक सिंपल सोबर सा इंट्रोडक्शन, ठीक है। नेक्स्ट इसमें क्या है, देखो sociology जो है वो सीक करती है, सीक्स टू फाइंड एक्सप्लेनेशन। किस चीज़ की एक्सप्लेनेशन, तीन बेसिक क्वेश्चंस की।
यहाँ पे तीन बेसिक क्वेश्चन कौन-कौन से हैं वो देखते हैं। देखो, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे ये अराइज होता है कि how and why society emerged, कैसे और क्यों सोसाइटी एमर्ज हुई, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन आता है how and why societies persist, मतलब सोसाइटी, अ, में, अ, हम कह सकते हैं कि सोसाइटी अभी तक कैसे, मतलब चल कैसे रही है या परसिस्ट कैसे करती है, ठीक, और क्यों करती है। How and why society change, कैसे और क्यों सोसाइटी चेंज होती है। तो इन्हीं सवालों का जवाब जो है हमें जो है sociology के सब्जेक्ट मैटर में मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पे ये बात कही गई कि sociology जो है is not only distinct sense with subject matter of its, उसके सब्जेक्ट मैटर से डिस्टिंक्ट नहीं करती, but it has also acquired that high status which entitled it to be called the mother of all science. ठीक है, यहाँ पे क्या बोला कि sociology सिर्फ इसके सब्जेक्ट मैटर से ही डिस्टिंक्ट नहीं करती, बल्कि ये अक्वायर करती है वो हाई स्टेटस को जो कि एंटाइटल करता है to be called the mother of all sciences. तो ये एक इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे है, तो इसको आप मेंशन कर लेना अपने आंसर में। नेक्स्ट यहाँ पे क्या आता है कि ये बताया गया है कि sociology की एक डिफरेंट पोजीशन है अमंग अदर सोशल साइंसेस में। कैसे अब वो पोजीशन डिफरेंट कैसे है, कैसे वो डिस्टिंक्ट करती है, तो कुछ इसके पॉइंट्स हैं। जैसे फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे ये बात करता है कि sociology is concern sociological analysis culture and human society with sociological perspective. क्या बात करने की कोशिश की कि, अ, सब्जेक्ट मैटर के थ्रू हम इसकी पोजीशन को, अ, डिफर-, डिस्टिंक्ट कर रहे हैं, किस चीज़ से डिस्टिंक्ट कर रहे हैं, अदर सोशल साइंसेस से। तो पहला पॉइंट यहाँ यही बोलता है कि sociology का जो कंसर्न है वो यही है कि कल्चर एंड ह्यूमन सोसाइटी के को एनालिसिस करना, ठीक है, विद सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव लेकर। नेक्स्ट हमारा यहाँ आता है सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या बोलता है, ये जो है sociology is the study of primary units of social life. Sociology basically क्या करती है, जो प्राइमरी यूनिट्स हैं, अब प्राइमरी यूनिट्स बोले तो, अ, जैसे हमारा सोशल रिलेशनशिप हो गया, ठीक है, या फिर इंडिविजुअल पर्सनालिटी, उसके बारे में स्टडी करना, ग्रुप ऑफ ऑल वेराइटीज़ के बारे में, कम्युनिटीज़ के बारे में, रूरल, अब कम्युनिटीज़ कैसी हो सकती हैं, अर्बन हो सकती है, रूरल हो सकती है, ट्राइबल हो सकती है, एसोसिएशंस के बारे में, ऑर्गेनाइजेशन एंड पॉपुलेशन के बारे में। तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट में ये बोला गया कि ये जो हमारी sociology है यहाँ पे स्टडी किया जा रहा है सोशल लाइफ के प्राइमरी यूनिट्स को, ठीक है। तो इस बेस पे हम कह सकते हैं कि sociology जो है वो एक अलग पोजीशन रखती है।
अदर सोशल साइंसेस से। ठीक है, थर्ड पॉइंट यहाँ पे क्या है, थर्ड पॉइंट यही बात करता है कि sociology has been concern with the development, structure and function of wide variety of basic social institution. क्या बोल रहा है ये कि sociology जो है किस चीज़ से कंसर्न रखती है, development, structure and functions of wide variety of basic social institution. अब ये सोशल इंस्टीट्यूशन में क्या आप इंक्लूड करोगे? सोशल इंस्टीट्यूशन में सबसे पहले आ जाएगा आपका फैमिली आ जाएगा, किंगशिप आ जाएगा, रिलीजन आ जाएगा, प्रॉपर्टी, इकोनॉमिक्स, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती हैं। जैसे पॉलिटिकल हो गया, legal, educational, scientific, recreational and welfare etcetera. So ये सारी चीज़ें थर्ड पॉइंट के थ्रू हम कह सकते हैं कि sociology का एक अलग ही ऑरा है। ठीक है, फोर्थ पॉइंट यहाँ पे बोलता है कि जैसे फंडामेंटल सोशल प्रोसेसेस होते हैं, अब क्या होते हैं वो, जैसे कॉपरेशन हो गया, कंपटीशन हो गया, अकोमोडेशन, एसिमिलेशन हो गया, सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स, सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स के बारे में यहाँ पे, अ, ये डिस्कस करता है, उसके बारे में स्टडी करता है, इंक्लूडिंग जैसे वॉर है या फिर कोई कहीं पे रेवोल्यूशन होती है तो वो भी चीज़ sociology के अंतर्गत आ जाती है। कम्युनिकेशन हो गया, including opinion formation, expression and change. ठीक है, ये सारी चीज़ें इंक्लूड हो रही हैं हमारी sociology के अंतर्गत। तो जो sociology है ना, जो एमर्ज हुई थी as an independent social science, तो इसी वजह से यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वो एक अलग ही पोजीशन है sociology की। ये सारी चीज़ें किसके अंतर्गत ऐड हो सकती हैं? ये सारी चीज़ें हमारे सब्जेक्ट मैटर ऑफ sociology के अंदर ऐड होंगी। ठीक, नेक्स्ट हमारा है सोशल डिफरेंशिएशन एंड स्ट्रैटिफिकेशन। तो ये हमारा फंडामेंटल सोशल प्रोसेसेस जो है उसमें इंक्लूड हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है हमारा सोशलाइजेशन एंड सोशल कंट्रोल की बात करता है एंड डेविएंस। अब ये तीन इंपॉर्टेंट यहाँ पे वर्ड हैं। सोशलाइजेशन भी कर रहा है, सोशल कंट्रोल की भी बात कर दी है और किस चीज़ की, डेविएंस की भी बात कर दी है, इंक्लूडिंग क्राइम, सुसाइड। ठीक है, जैसे कि क्राइम में हमारा सुसाइड आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें हमारी sociology के अंतर्गत मेंशन होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है sociology integration and social change assume prominence in sociological studies. ठीक है, तो social integration and social change भी अज्यूम किया जाता है सोशियोलॉजिकल स्टडीज के अंतर्गत। ठीक, तो आई होप आपको अभी तक समझ में आ गया होगा कि हम यहाँ पे ये लेक्चर क्यों कर रहे हैं। सब्जेक्ट मैटर की भी बात हो रही है और यहाँ पे हम एक तरीके से बताना चाहते हैं कि sociology कैसे डिस्टिंक्ट पोजीशन रखती है अपनी अलग सोशल साइंसेस के साथ, ठीक। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट जो है हमारा, उसमें बोला गया है मेथड ऑफ research. अब देखो sociology में यहाँ पे हम इस पॉइंट को क्यों ऐड कर रहे हैं, उसका मकसद क्या है। तो मकसद ये है कि जो सोशियोलॉजिस्ट हैं have sought the application of scientific method in social researches like a natural scientist. All right, and a sociologist senses a problem of investigation. वो जो है, जो प्रॉब्लम है उसको इन्वेस्टिगेशन करते हैं उसकी, ठीक है। After collecting data he tries to establish connection between them, ठीक। और जब वो डेटा कलेक्ट कर लेते हैं तो वो क्या करते हैं, उनके बीच में कनेक्शन इस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं and then finally that sociologist arrives the meaningful concept proposition, ठीक है। तो वो जो सोशियोलॉजिस्ट है मीनिंगफुल, अ, जो कॉन्सेप्ट है, ठीक, कॉन्सेप्ट हो गया, प्रपोजिशन हो गया एंड जनरलाइजेशन पे पहुँच जाता है। तो तब उसकी वो स्टडी जो है क्या कहलाई जाती है, पूरी एज अ होल स्टडी करता है, तब वो चीज़ यहाँ पे sociology के अंतर्गत काउंट होती है। जैसे कि सोसाइटी की अगर हम बात करें तो सोसाइटी में जब वो, अ, एज अ इंडिविजुअल पर्सन की सोच को देखेगा, ठीक है, उसकी सोशल रिलेशनशिप्स को देखेगा, या फिर अगर हम कहें उसके सोशल लाइफ को देखेगा, ठीक, ये सारी चीज़ें जब वो ऐड करेगा तो यहाँ पे क्या बनेगा, वो प्रॉपर स्टडी कर लेगा यहाँ पे। तो मेथड ऑफ research जो है सोशियोलॉजिस्ट का वो यही है। नेक्स्ट हमारा सिक्स्थ पॉइंट आता है। सिक्स्थ पॉइंट में क्या बताया गया है, सिक्स्थ पॉइंट यही बोलता है कि जैसे हमने, अ, फिफ्थ पॉइंट में कॉन्सेप्ट पढ़ा, प्रपोजिशन एंड जनरलाइजेशन की बात करी कि कब वो पहुँचता है, जब वो डेटा कलेक्ट कर लेता है प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के बाद। तो यहाँ पे क्या होता है, फिर फॉर्मुलेशन कॉन्सेप्ट्स होता है, कॉन्सेप्ट्स का फॉर्मुलेशन किया जाता है, प्रपोजिशन का एंड थ्योरीज का। कॉन्सेप्ट से यहाँ पे मतलब क्या है, कॉन्सेप्ट से मतलब ये है कि abstract from the concrete experience to represent a class of phenomena at stratification, differentiation and deviance, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट में एक क्लैरिटी लेके आने के लिए क्या बोला कि ये जो है कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस को क्या करता है, एब्स्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, किस चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए, क्लास ऑफ फिनोमिना को। ऑलराइट, फिर नेक्स्ट पॉइंट हमारा इसमें आता है प्रपोजिशन। अब प्रपोजिशन को कैसे यहाँ पे फॉर्मुलेट किया जा रहा है, प्रपोजिशन से यहाँ मतलब ये है कि it seeks to reflect a relationship between different categories of data और कॉन्सेप्ट। जो कॉन्सेप्ट निकल के आया, ठीक है, उनको क्या करना, उनके बीच में ये देखना कि क्या रिलेशनशिप रिफ्लेक्ट कर रही है। फॉर एग्जाम्पल जैसे लोअर क्लास का यूथ है वो more likely to commit crimes than middle class youth, ठीक है। इतना मिडिल क्लास यूथ जो है वो उस चीज़ को नहीं, यू नो सफ़र नहीं करता जितना लोअर क्लास का यूथ करता है। तो लोअर क्लास में ये क्या है, क्राइम कमिट करने की जो अगर हम रेशो बोलें तो वो ज़्यादा है। ऑलराइट, सो नेक्स्ट हमारा आता है थ्योरीज। थ्योरीज क्या बोलती है? थ्योरीज यहाँ पे बोला गया theories go beyond concept and proposition. Theories जो है उसका जो आ, अपना एरिया जो है वो बहुत ज़्यादा वास्ट कह सकते हैं हम कॉन्सेप्ट और प्रपोजिशन से। सोशोलॉजिकल थ्योरीज जो होती हैं are mostly rooted in factful than philosophical, ठीक है। तो वो क्या होती हैं, फैक्टफुल ज़्यादा होती हैं, फिलोसॉफिकल वो कम। जैसे कि लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि सोशोलॉजी जो है वो किस चीज़ के बारे में बात करती है, व्हाट इट इज़ के बारे में बात करती है, व्हाट इट इज़, ना कि व्हाट ऑट टू के बारे में वो बात नहीं करती। ऑलराइट, इसके बारे में बात नहीं करती है, व्हाट इट इज़ के बारे में बात करती है, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा फैक्टफुल है, फिलोसॉफिकल वो कम है, ठीक है। तो theories represent systematically related proposition and explain social phenomena, ठीक है। तो वो सोशल फिनोमिना को एक्सप्लेन करती है। आई होप आपको अब तक की सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट हम देखते हैं सेवेंथ पॉइंट। अब सेवेंथ पॉइंट क्या है यहाँ पे? सेवेंथ पॉइंट ये बोलता है कि जो सोशोलॉजिस्ट हैं have venture to make specialization as sociology of history, all right, sociology of literature, sociology of culture, sociology of family, sociology of religion. तो यहाँ पे जो है सोशोलॉजिस्ट ने बोला कि वो एक स्पेशलाइजेशन को देखते हैं हर चीज़ में। स्पेशलाइजेशन जैसे हिस्ट्री की सोशोलॉजी, लिटरेचर की सोशोलॉजी, ठीक है, कल्चर की सोशोलॉजी क्या है, फैमिली की सोशोलॉजी, रिलीजन की सोशोलॉजी, तो ये सारी चीज़ें ऐड हो जाती हैं हमारी सोशोलॉजी में, सोशोलॉजी के सब्जेक्ट मैटर में। अब इमाइल दुर्खीम ने क्या बोला? इमाइल दुर्खीम ये बोलते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस सोशोलॉजिस्ट हैं, ये ये बोलते हैं कि सोशल मॉर्फोलॉजी की बात करते हैं। It deals with geographical factors like population ratio, density, size and distribution.
तो इन्होंने क्या बोला, सबसे पहला पॉइंट कि ये ज्योग्राफिकल चीज़ को देखते हैं, जितने भी जैसे कि ज्योग्राफिकल फैक्टर्स क्या है, लाइक पॉपुलेशन हो गया, ठीक, डेंसिटी हो गई, क्या साइज़ है, क्या डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होना चाहिए, तो वो सारी चीज़ें इमाइल दुर्खीम के अकॉर्डिंग है कि जो sociology का सब्जेक्ट मैटर है वो इन इन पॉइंट्स पे होता है। अब इन्होंने सोशल फिजियोलॉजी कैसे दी, देखो सोशल फिजियोलॉजी में यहाँ इंक्लूड होता है sociology of religion, moral, economic life and social sociology of language. ठीक है, तो आपको ये पॉइंट वाइज लिखना है सिर्फ और सिर्फ। जनरल sociology की अगर हम बात करें तो general sociology it concern the formation of social laws which regulate human behaviour and provide establish to society. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं जिसमें जिन्सबर्ग ने बोला, कुछ पॉइंट्स के थ्रू समझाने की कोशिश की जिन्सबर्ग ने। फर्स्ट पॉइंट ये है सोशल मॉर्फोलॉजी की बात की है। अब उसमें कौन-कौन से, अ, पॉइंट्स आ जाएंगे हमारे, पॉपुलेशन आ गया, सोशल स्ट्रक्चर आ गया, सोशल ग्रुप आ गए एंड इंस्टीट्यूट आ गए। ऑलराइट, नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने यहाँ एक्सप्लेन किया सोशल कंट्रोल को लेकर। इनके अकॉर्डिंग जो sociology है उसमें सब्जेक्ट मैटर उसका सोशल मॉर्फोलॉजी आएगा। सोशल मॉर्फोलॉजी में ये सारे पॉइंट्स आ जाएंगे। सोशल कंट्रोल भी आता है इनके अकॉर्डिंग sociology के सब्जेक्ट मैटर में, जिसमें हमारा कंट्रोल ऑफ सोसाइटी आ गया, कस्टम्स आ गए, उसके रिलेशंस आ गए, ठीक है, रिलीजियस, अ, जो कन्वेंशंस है वो आ गई, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल एजेंसीज आ गई, लॉज, कोर्ट, पुलिस एटसेट्रा, ये सब चीज़ें हमारी सोशल कंट्रोल के अंतर्गत आ गई। नेक्स्ट इन्होंने एक्सप्लेन किया सोशल प्रोसेसेस। अब सोशल प्रोसेसेस के अंतर्गत हमने जैसे पढ़ा वही सोशल कोऑपरेशन पढ़ा, कंपटीशन, अकोमोडेशन, एसिमिलेशन, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती हैं। फिर आता है सोशल पैथोलॉजी। सोशल पैथोलॉजी के अंतर्गत क्या पॉइंट्स आएंगे? सोशल पैथोलॉजी, अब यहाँ पे आप देखो कि जो हमारा सब्जेक्ट मैटर है sociology का, उन सब में ये पॉइंट्स डिफरेंट दो सोशोलॉजिस्ट हैं उनके द्वारा समझाया गया है। सबसे पहले हमने पढ़ा इमाइल दुर्खीम के कुछ पॉइंट्स। अब हम यहाँ पे जो देख रहे हैं वो है जिन्सबर्ग के, ठीक है, जिन्सबर्ग ने क्या-क्या बोला। तो ये सोशल पैथोलॉजी में हम स्टडी करते हैं, यानी कि जो sociology है वो स्टडीज़ करती है सोशल प्रॉब्लम्स को लेकर, ठीक है, जैसे कि पॉवर्टी हो गया, बेगरी हो गया, unemployment, over population, crime and prostitution. और तो ये हमारा लेक्चर यहीं पे कंप्लीट होता है। अगर आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे comment सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर हमारे Instagram page at the rate StudyGhar पे, अ, डीएम कर सकते हैं, ठीक है। सो इन लास्ट वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.